मस्कार स्वागत है आपका हमारे चैनल पर मैं हूँ आपके साथ शिप्राजैनी मॉंबाई क्रूस ड्रग केस में शारुख खान की बेठे आथियन खान को भले ही जमानत मिल गई हो लेकिन मुश्किले कम नहीं हुई है चूकि अब आथियन खान ड्रग केस में NCB की SIT इस पूरे माफले की जाच कर रही है और मुश्किले आथियन खान के लिए बढ़ चुकी है चूकि अब SIT ने आथियन खान को समन भेज दिया है और पूस्ताच के लिए उन्हें NCB के दफ्तर बुलाया किया है तो जो आथियन खान फिलाल इस पूरे ड्रग केस में जमानत पर बाहर है लेकिन अब एक बार फिर से मुश्किले बढ़ती नजर आ रही है उनसे पूस्ताच इस पूरे माफले में होगी और इसी के साथ साथ आपको बता दे आरियन खान के दोस्त अरबाज मर्चिंट इसके लाहवा अचित कुमार चोकी उनके दोस्त है उनसे भी NCB की ये नई टीम पूस्ताच करे की आपको बता दें NCB के जोर्नल डिरेक्टर समीर फ़ान खेडे आरियन खान ड्रग केस में जाच कर रहे थे लेकिन अब SIT को इस जाच का जिम्मा सौंपतिया किया है और इसका नेतर्तु जो है टीम का वो DDG ऑपरेशन संजे कुमार सिंग कर रहे हैं और उनके नेतर्त में ही 13 अधिकारियों की ये टीम है जो बंबे पहुंची है और इस पूरे माहले की जाच कर रही है आपको ये भी बता दें कि ये भी ख़बर साथ ने आई थी कि दरसल जो समीर फ़ान खेडे हैं NCB के जोर्नल डिरेक्टर और उनकी टीम है अभी तक जो इस पूरे माहले में जाच पढ़ताल की है अब वो जाच पढ़ताल आगे बढ़े की और उसे SIT की टीम आगे बढ़ाई की कॉंड्रेलिया क्रूज जहां इस पूरे सीक्रेट ऑपरेशन को अंजांत दिया किया था जहां से इस पूरे ड्रग नाक्सिस का खुलासा हुआ थ लेकिन उसके बाद इस पूरे केस में एक के बाद एक चोकाने वाले खुलासे निकल कर साफने आई हैं आपको बता दे इस पूरे माहले में इंटरनेशनल ड्रग सिंटिकेट के तार जो हैं वो जुड़े पाहे हैं नार्कोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो ने जो इस पूरे माह में इंटरनेशनल ड्रग सिंटिकेट से तार जुड़े हुए हैं विदेशी ड्रग पैटलर हैं जिनके साथ आर्यन खान संपर्क में थे और वहां से ड्रग सप्लाई हो रही थी और आपको ये भी बताते हैं कि इसको लेकर ही समीर फान खेडे जो की NCB के जौर्रल डिरेक् आए यानि यह पूरा माफला अब इंटरनेशनल ड्रग सिंटिकेट से जुड़ा हुआ है तो ऐसे में विदेश मंतराले की भी जरूरत है और साथ ही केसरे जांच एजनसी इस पूरे माफले की जांच करें तो उसके बाद अब NCB की SIT का गठन किया है कुल 6 केसिस जो है वो में तिर्थ में ये तीम जो है इस पूरे माफले में चानबीन कर रही है तो शारुक खान के बेठे आर्यन खान पहले ही जिस तरीके की पावन्तिया पॉंपे हाई कोर्ट की ओर से उनकी जमानत को देते हुए लगाई गई है वो उनकी मुश्किले बढ़ा रही है चुकि हर शुक्रुफार उन्हें NCB के दफ्तर में पेश होना है वो वहाँ हाजरी लगाने पहुंसते हैं और अब आपको बता दें एक बार फिर से जमन फेशतिया क्या है और अब SIT की टीम इस पूरे माफले में चानबीन करे की लेकिन इसके अलावा आपको बता दें नवाह मलिक जो लगातार आर्यान खान को बचाने के लिए NCB के जॉर्नल डिरेक्टर समीर वान खेड़े पर सवाल खा रहे थे जो उन्हें चारों तरफ से खेर रहे थे अब उनके दामाद पर भी ये टीम शिकन जाका सकती है खबर ये है कि दरसल नवाह मलिक के दामाद जो की इस पूरे ड्रग केस में पहले गिरफ़तार हो चुके हैं उनके पास से NCB को गांजा बरहमत हुआ था जिसमें उनकी गिरफ़तारी हुई थी नो महीने तक वो जेल में रहे हैं लेकिन एक पार फिर से इस पूरे माखले मे SIT की टीम उनसे पूस्ताच कर सकती है चुकि मुंबाई के क्रूज पर ये जो रेह पार्टी चल रही थी मुंबाई से गोफा ये क्रूज जा रहा था जिस पर ये पार्टी होनी थी लेकिन उससे पहले ही NCB के जोर्नल डिरेक्टर समीर वानखेडे के निर्तिर्थ में इस सीक्रेट ऑपरेशन को अंजांग दिया किया और ये ड्रग का बड़ा भंडा फोर जो है वो महराश्ट में और मुंबाई में हुआ और उसके बाद इस पूरे माखले में एक के बाद एक चोकाने वाले खुलासे निकल कर साहने आए ना सर्फ इंटरनेशनल ड्रग सिंडिक का खुलासा हुआ बलकी बॉलिफूर के स्टार स्टारूक खान के बेटे अर्षन खान को ले कर भी कई चोकाने वाले खुलासे निकल कर सांखने आए कि किस तरीके से पिछले 4 साल से पिछले आर्षन खान ड्रग का सेवन कर रहा थे तमाम बॉल्फूर्ड के star kit थे जिनके साथ वो सम्पर्क में थे वहां गांजा और चरस की चैट हो रही थी किस तरीके से कहां से ड्रग की सपलाइ करनी है कहां से ड्रग को खरीदना है और बेचना है कि भी बाची जो है वो चैट में हुई थी और ये तमाम सबूत जो थे, ये NCB के पास अभी भी है, भले ही Bombay High Court से आथियन खान को जवानत मिल कई हो, लेकिन मुश्किले कम नहीं हो रही है, चुकि माहराश्ट में इस पूरे ड्रग नाकसिस को खंगाहले में NCB जुटी हुई है, और समीर वानखेडे अभी भी इस पूरे केस से जु चुकी है, Gondralia Cruise जहां पर इस पूरी रेड को अंजाव दिया किया, वहाँ ये टीम पहुँची, समीर वानखेडे भी उनके साथ मौजूद थे और उन्होंने तमाम जो जानकारी है वो DDG Operation संजे कुमार सिंग को दी है कि क्या कुछ जाच अभी तक उन्होंने इस पूरे मा points है, वो खंगाले गए हैं, तो पूरी सीरे से जो जानकारी है, वो समीर वानखेडे ने SIT टीम को दी है, यानि आगे की जाच जो है, वो अब SIT की टीम करेगी, तो जो नवाफ मलीक ये खैर बना रहे थे कि समीर वानखेडे आब इस केस की जाच नहीं करेंगे, तो कहीं न कहीं, इस पूरे केस पे अब उनके दामाद का नाम नहीं आएका, लेकिन अब जिस तरीके से SIT को इस पूरी जाच का जिम्मा सौफा क्या है, नवाफ मलीक की मुश्किले बढ़ चुकी हैं, चुकि उनके दामाद समीर खान से भी अब पूस्ताच होगी, उहें भी समन साल, नवाफ मलीक जो NCB के जॉर्नल डिरेक्टर समीर वानखेडे पर तवाम आफरोप लगा कर इस जाच को परभावित करने की कोशिश कर रहे थे, बीज़पी के तवाम नेताओं पर आफरोप मढ़ा जा रहा था, लेकिन अब जाच शुरू हो चुकी है, और SIT की टीम ए थे, आहियन खान के खास दोस्त हैं, उनसे भी, अब NCB की ये SIT टीम पूस्ताच करे की, आने वाले वक्त में इस पूरे केस में आहियन खान की दोफ़रा भी गिरफदारी हो सकती है, मुश्किले उनकी बढ़ सकती है, इसमें कोई जंदे नहीं है, क्योंकि अब आपको में जिस तरीके से International Drug Syndicate का खुलासा हुआ है, International Link जो है, वो साथ ने आई है, किस तरीके से आहियन खान की जो चैट है, वो ये बया करही है, कि विदेशों से तार जुड़े हुए हैं, और ये भी खुलासा हो चुका है, कि आहियन खान ने जब विदेशों में पढ़ाई की, तो वहां ड्रग का सेवन किया, और वहां तमाम ड्रग पैसर के साथ वो संबर्थ में रहे, और फिर भारत में आकर उन्होंने इस काम को जारी रखा है, और यहां तक कि दूसरी और बीजेपी, ये बड़ा खुलासा कर रही है, कि दावती प्राहिम के जो गुर्के हैं, उन वज़ा है कि समीर खान का बचाफ किया जा रहा है, और समीर खान का बचाफ करते हुए, NCB के जोर्नल डिरेक्टर समीर वान खेड़े पर सवाल खाये जा रहे हैं, उन्हें घिरा जा रहा है, ताकि पूरी जाच को परफावित किया जा सके, ताकि इन ड्रग माफियाओं को शिकंजा ना कसा जाए, अगर ड्रग माफिया जाहिर तोर पर NCB के शिकंजे में आते हैं, तो उधव ठाकरे सरकात में कई नेता, कई मंतरी ऐसे हो सकते हैं, जो मुश्किले उधव ठाकरे की बतोर मुख्य मंतरी बढ़ाएंगे, और यही तमाम चीज़े हैं, जिसकी हैं, तो आपको बता दें, यह बड़ा ड्रग नाकसिस माहराष्ट में चला रही हैं, और अब गोभारा चेल जा सकते हैं, यही वज़ा है कि इस तरीके के जो तफाम हतकंडे हैं, वो नवा मलिक की ओर से अपनाई चा रही हैं, लेकिन फिलाल आर्यान खान से पूस्ताच कर लिंक ही है, जिसका खुलासा SIT की टीम कटने जा रही है, और अगर यह बड़ा खुलासा होता है, अगर इस लिंक का खुलासा होता है, तो जाहर तोर पर महराष्ट सरकार में कई ऐसे बड़े चेहरे होंगे, जो बेनकाफ होंगे, और कई ऐसे चेहरे होंगे, जो जेल की सल झाल झाल